जय श्री कल्कि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Kalki Avatar के बारे में जब मैं बातें करती हूँ तो मैं हमेशा कहती हूँ कि उनके साथ, चूँकि वो अंतिम अवतार हैं, श्री हरि के, भगवान विष्णु के अंतिम अवतार कल्कि के रूप में जब धरा पर प्रकट हुए हैं, तो अब उनके मिशन में उनके साथ सारे देवी देवतागण जुड़ चुके हैं। राम, भगवान राम जुड़ चुके हैं उनके साथ, भगवान श्री कृष्ण, वासुकी नाग और नारायण चतुर्भुज रूप में धरा पर उपस्थित हुए और प्रमाण दिया कि वास्तव में शंकर भगवान, हनुमान जी, नारायण चतुर्भुज रूप में, माता पार्वती, भगवान गणेश, राम जी, हर कोई आज, यहाँ तक कि वासुकी नाग भी आज हर कोई गवाही दे रहा है कि भगवान कल्कि के मिशन में कितना बड़ा युग परिवर्तन का कार्य चल रहा है। आज इंसान अपनी आंखों पर आज भी पट्टी बांधे अज्ञानता की बैठा हुआ है कि भगवान कल्कि अभी भी धरा पर आए नहीं हैं। जब आएंगे तब युग परिवर्तन का कार्य होगा, तब का तब देखा जाएगा। बाकी जो मौतें हो रही हैं वो तो होती ही रहती हैं, कोई बात नहीं, हमेशा होती रहती हैं, ये कोई युग परिवर्तन थोड़ी ना हुआ। लेकिन वास्तव में जो स्पिरिचुअलिटी की राह को फॉलो करते हुए अवेकनिंग के प्रोसेस के तहत अपने थर्ड आई को ओपन करने के लिए साधना में हो रहे हैं लीन, उन्हें वो सारी चीज़ें अपने आप भगवान कल्कि दिखलाते चले जा रहे हैं। तो जो मैंने वर्णन किया अपने वीडियो में पहले कि भगवान कल्कि के साथ राम जी, कृष्ण भगवान, वासुकी नाग, नारायण भगवान चतुर्भुज रूप में भगवान शिव, हनुमान जी, माता पार्वती, गणेश जी, भगवान कार्तिकेय और कितने नाम लूं, माता वैष्णवी और माँ पद्मा तो हैं ही उनके साथ। जब इतने लोग एक साथ भगवान कल्कि के मिशन में जुड़ चुके हैं, साक्ष्य गवाही दे रहे हैं, वो कहाँ मिली ऐसी, ऐसा प्रमाण कि जिससे ये साबित हो रहा है कि वास्तव में सब लोग भगवान कल्कि के साथ उनके मिशन में जुड़ चुके हैं। तेरह दिनों का ये पक्ष जो आने वाले पूरे वर्ष तक, पूरे संवत्सर तक उसका प्रभाव देखने को मिलेगा।
चाहे आप किसी भी कंट्री की आज बात कर लीजिए, हर जगह हालात बिगड़े हुए हैं। कहीं युद्ध के कारण, कहीं बाढ़ के कारण, कहीं जल की ऐसी आपदा जो पहले कभी नहीं देखी गई, और कहीं प्रचंड गर्मी के कारण, और कहीं आग का तांडव। लेकिन अशांति भरे इसी माहौल में जो भक्तगण हैं, जिन्हें जाना है नेक्स्ट लेवल पर, बहुत चुनिंदा आत्माएं, ओनली चौंसठ करोड़ लोग सिर्फ जाएंगे अगले युग में, तो उनकी तैयारी, उनकी क्लिनसिंग प्रोसेस के तहत उनका प्रिपरेशन ऑलरेडी चलने लगा है। लेकिन चूंकि भगवान कल्कि अंतिम अवतार है, अंतिम युग में अंतिम लड़ाई लड़ने के लिए आए हैं, तो अब जितने भी भगवान विष्णु के अवतार हैं एवं श्री हरि अपने अलग एनर्जी में चतुर्भुज रूप में डायरेक्ट भगवान कल्कि के साथ जुड़ चुके हैं। अब इसका प्रमाण, क्योंकि आज का इंसान बिन प्रमाण के नहीं मानता कोई भी बात, तो एक ऐसा प्रमाण अब सबके सामने आ रहा है और क्वेश्चन है कि इसी समय क्यों आ रहा है। अब जो मैं बतलाने जा रही हूँ ध्यान से सुनिए, और फिर आप लोग तो वैसे ही कैजुअली ले लेते हैं बहुत सारे लोग, क्योंकि उनको तो कुछ लेना देना नहीं है, वो तो भगवान कल्कि हर किसी को बना दे रहे हैं। भगवान कल्कि नहीं हो गए, उनके लिए खेल हो गए। कहीं पर वो किसी ऐसे एस्ट्रोलॉजर को बता दे रहे हैं जो अपने को रियल कल्कि अवतार, कोई ऐसी लड़की है जो अपने आप को रियल कल्कि अवतार, तो जिनके जितने फॉलोअर्स हैं वो सब लोग अपने अपने गुरु को बताते चले जा रहे हैं। कोई आशाराम को बता देगा वो भगवान कल्कि हैं, कोई बता दे रहा है कि संत रामपाल वो भगवान कल्कि हैं, कोई किसी और को, मतलब हर एक को, हर कोई हर एक को बताता चला जा रहा है। तो कितने कल्कि हो गए? लड़की भी कल्कि है, लड़का भी कल्कि है, आदमी भी कल्कि है, गुरु भी, धार्मिक गुरु भी कल्कि है, कथावाचक भी कल्कि है। कल्कि नहीं हो रहा है, खेल तमाशा हो रहा है कल्कि के नाम पर। लेकिन मेरे चैनल पर मैं रियल कल्कि भगवान की बात करती हूँ, इंसान की नहीं, जो मानव अवतार लेकर मानव रूप में इस धरा पर मौजूद हैं, जिनके पास है ऐसी शक्तियां जो असीम हैं, जिनका मुकाबला एक इंसान चाह कर भी कभी नहीं कर सकता। मैं उनकी बात कह रही हूँ और उनके साथ आज किस कैसे प्रमाण मिल रहे हैं, अब आप देखिए।
एमपी में भोजशाला में एएसआई का सर्वे चल रहा है। अब चीख चीख कर वहां पर मूर्तियां गवाही दे रही हैं, ऐसा लग रहा है मूर्तियां बोल रही हैं। वहां पर 84 स्तंभ मिले हैं। आज 95 डेज हुआ एएसआई के सर्वे का, और बाकायदा टीवी पर वो सब फोटोग्राफ्स आ रहे हैं कि कहीं पर वासुकी नाग फन फैलाए उनका चित्र, कहीं पर चतुर्भुज रूप में नारायण भगवान की पहली बार ऐसी मूर्ति जो खंडित नहीं है, बिल्कुल साक्ष्य उसका मिल रहा है। कहीं पर दीवारों पर माता पार्वती, कहीं पर हनुमान जी की मूर्ति मिली है। यानी वहाँ पर जो सर्वे हुआ है उस सर्वे के अंदर एएसआई के सर्वे के अंदर बहुत बड़ा एरिया है, तो 84 तो पिलर्स मिले हैं, चौरासी पिलर्स मिले हैं। प्लस चौरासी पिलर्स के अलावा राम जी, कृष्ण भगवान, वासुकी नाग, महादेव, हनुमान जी, माँ पार्वती, गणेश जी, इन सब की प्रतिमाएं मिल रही हैं और कुछ खंडित प्रतिमाएं भी मिल रही हैं, खंडित प्रतिमाओं के अवशेष मिल रहे हैं। और दीवारों पर बाकायदा मूर्तियों के निशान, मूर्तियों की आकृतियां बनी हुई हैं, जो ये कह रही हैं कि वहां पर जब सरस्वती माता की पूजा होती थी उस समय ये वास्तव में मंदिर था माँ सरस्वती का, भोजशाला। और अब वहां पर जो सर्वे कराया जा रहा है, क्योंकि मुस्लिम पक्ष ने अलाउद्दीन खिलजी, वो राजा, वो शासक जिसने मंदिरों को न सिर्फ तुड़वाया बल्कि तुड़वाने के पश्चात मस्जिद भी बनवा ली और अब मुस्लिम्स भी वहां पूजा कर रहे हैं। लेकिन वास्तव में अब जो भगवान कल्कि का परिवर्तन का मिशन चल रहा है उसमें कोई भी अन्याय नहीं होने देंगे। भगवान कल्कि, महादेव, माँ शक्ति, किसी भी रूप में माँ शक्ति को आप देख लीजिए, वो इर्द गिर्द हमारे हैं मौजूद। और जब भगवान कल्कि का अंतिम अवतार का जब ये चल रहा है मिशन, बहुत ही सस्पेंसफुल मिशन चल रहा है ये, इसमें कोई इमेजिनेशन नहीं है, मैं लॉजिक से बात कर रही हूँ। ये जो प्रमाण मिल रहे हैं वो आपके तर्क को दे रहे हैं साक्ष्य। ये कोई इमेजिनेशन की बात मैं अपने वीडियो के माध्यम से नहीं बता रही हूँ। मूर्तियां जो निकल रही हैं उनको आप क्या कहेंगे? दीवारों पर जो आकृतियां वो तो आज नहीं बनाएगी, वो तो इमेजिनेशन नहीं है। चूंकि भगवान कल्कि को नहीं देख पा रहे हैं इसलिए उनको लेकर लोग यही कह रहे हैं कि ये काल्पनिक बातें हैं। और जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं, जो धार्मिक बातें करते हैं, जो कथावाचक हैं, उनको लोग मान लिया अपने अपने गुरु को।
कि वही है असली Kalki Avatar. तो आप लोगों के लिए हजारों कल्कि होंगे, मेरे लिए एक ही कल्कि है और वो वास्तविक है, और उनके लिए उनका मिशन बहुत महत्वपूर्ण। उन्हें किसी को जवाबदेही वो किसी के लिए नहीं है, वो जवाब देने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि वो अपना शांतिपूर्वक काम करने के लिए आए हैं। ऑलरेडी साइकिक का जो मैंने वीडियो बनाया है, साइकिक मैडम ने क्या कहा, ऑलरेडी एक वीडियो मैंने दे दिया है, आगे और भी बातें बतलाऊंगी कि किस प्रकार भगवान कल्कि भक्तों को अपने आने का न सिर्फ प्रमाण देंगे, बल्कि उनको किस प्रकार चूज कर रहे हैं अपने नेक्स्ट जर्नी के लिए, ये किसी न किसी माध्यम से उन भक्तों तक अपनी बातें पहुंचा देंगे। Thank you very much for watching my video.